राफेल लड़ाकू विमान केस में दो जनहित याचिकाओं में रक्षा खरीद प्रक्रिया में प्रधानमंत्री कार्यालय पर दखल देने का आरोप लगाया गया है। साथ ही इन याचिकाओं में रक्षा समझौते में भ्रष्टाचार और प्रभाव को लेकर चिंता जताई गई है। जनहित याचिकाओं में लड़ाकू विमान की कीमत और जिस तरह से कॉन्ट्रैक्ट पर हस्ताक्षर किए गए हैं, उसे लेकर भी फिक्र जताई गई है। याचिका में डील में अनिल अंबानी से जुड़ी रिलायंस ग्रुप की भूमिका को लेकर भी सवाल उठाए गए। सुप्रीम कोर्ट ने मूल फैसले में साफ तौर पर कहा था कि न्यायपालिका इस मुद्दे में दखल नहीं दे सकती। साथ ही रक्षा खरीद में दखल के आरोप को इस आधार पर खारिज कर दिया कि रक्षा सौदों की सरकार ने हर स्तर पर स्क्रूटनी की। सुप्रीम गलत आचरण के किसी साफ सबूत के बिना दखल नहीं दे सकती। पुनर्विचार याचिका में रक्षा मंत्रालय के कुछ लीक दस्तावेज पर विश्वास किया गया है, जो ये संकेत देते प्रतीत होते हैं कि रक्षा सौदों के दौरान प्रधानमंत्री कार्यालय ने बिना रक्षा मंत्रालय को शामिल किए मंत्रणा की। पुनर्विचार याचिकाओं में आरोप लगाया गया है कि सरकार ने डील को लेकर सुप्रीम कोर्ट को गुमराह किया, जैसे कि फैसले में कहा गया है कि राफेल डील की कीमत और अन्य जानकारियों पर सीएजी ने विस्तार से विचार किया और संसद के सामने रखा। पुनर्विचार याचिकाओं में कहा गया है कि कीमत से जुड़ी जानकारियों पर सीएजी ने विचार नहीं किया था और सफलता आने से पहले संसद में कोई रिपोर्ट नहीं रखी गई थी। और फैसला आने से पहले संसद में कोई रिपोर्ट नहीं रखी गई थी। केंद्र सरकार ने भी एक अर्जी में साफ किया था कि रक्षा मंत्रालय की ओर से दिए गए जवाब को सर्वोच्च अदालत ने गलत पढ़ा, क्योंकि सरकार ने असल में ये नहीं कहा था कि सीएजी रिपोर्ट संसद के पटल पर रख दी गई है। केंद्र की ओर से दावा किया गया कि सीएजी रिपोर्ट पर पटल पर रखे जाने वाले पैराग्राफ असल में आने वाली प्रक्रिया को लेकर थे, जो कि रक्षा सौदों के बावजूद होनी थी। मोदी सरकार ने डील में कुछ भी गलत होने से इनकार किया था। सरकार का जोर राफेल डील को भारतीय वायुसेना के आधुनिकीकरण की दिशा में उठाया गया आवश्यक कदम बताने बताने पर रहा। बता दें कि राफेल डील को लेकर बड़ा राजनीतिक विवाद भी हुआ, लेकिन लड़ाकू विमान की आपूर्ति को अब तक बीजेपी सरकार की जीत के तौर पर देखा गया।